स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है up you go from class 5th evs। ये टॉपिक हमने कल पढ़ा था। इसमें क्या बताया गया था कि इनको क्या करना था, कुछ लेडी जो थी उनको क्या करनी थी, माउंटेनियरिंग मीन्स उनको पहाड़ पे चढ़ना था, तो वो उसी बारे में हमने कल पढ़ा था। अब उसमें जो, अ, उसके आगे हमें क्या पढ़ना है, ए बिग रेस्पॉन्सिबिलिटी, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी। I started thinking about a leader must do. तो जब उसको कल ब्रिगेडियर ने कहा कि तुम्हें, अ, ग्रुप को लीड करना होगा, तो वो सोचने लगी कि इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक लीडर को क्या-क्या करना पड़ता है। Help others in carry their bags, अगर कोई भी थक जाएगा तो उन, उनका जो बैग है वो कैरी करना है, उनको मदद करनी है वो उठाने में। Let the group go ahead and keep to the last, group को आगे आगे चलना है, खुद पीछे रहना है ताकि कोई पीछे ना रह जाए। Help those who can not climb properly, जो पूरी तरह से अच्छे से क्लाइंब नहीं कर पाएँगे, चढ़ नहीं पाएँगे, उनको हेल्प करनी है। Find a good place to stop and rest, एक अच्छे प्लेस पे जाकर क्या करना है, स्टॉप करना है और वहाँ पर क्या करना है, रेस्ट। वो भी देखनी है कि कोई ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पे वो आराम कर सके, रेस्ट कर सके कुछ देर के लिए। Look after those who are not well, जैसे क्योंकि बड़े सारे ऐसे हो जाते हैं कि किसी को लग जाती है, कोई थक जाता है, तो ऐसे जो बिल्कुल, अ, मतलब ठीक नहीं होंगे उनकी भी हेल्प करनी होती है। Arrange for food for the group, कहते हैं कि जो खाना है वो भी अरेंज करना है ग्रुप, अ, क्योंकि जो ग्रुप लीडर है उसको ये भी देखना है कि अगर वो कहीं पे रेस्ट करेंगे तो उनको खाने में वहाँ पे क्या देंगे। The most important thing is to be ready to be punished even when someone else may have made a mistake. और सबसे बड़ी बात है कि आपको हमेशा तैयार रहना है किसके लिए, पनिशमेंट के लिए। पनिशमेंट मीन्स सज़ा के लिए। अगर आप ग्रुप लीडर हो तो आपके ग्रुप में कोई भी गलती करता है तो उसकी सज़ा ग्रुप लीडर को ही मिलती है। और I realized that there was a special kind of discipline here and, uh, I wondered why whether the camp will still be fun. कहते हैं कि यहाँ पे मैंने देखा एक स्पेशल काइंड का डिसिप्लिन है, तो फिर मुझे लगा कि क्या यहाँ पर, आ, जो हम क्लाइंबिंग करेंगे क्या वो फन रहेगा कि नहीं। अब है group, group number 7। Group number 7 includes girls from Assam, Manipur, Mizoram, Meghalaya and Nagaland. I was the only teacher from Kendriya Vidyalaya in this group. I was happy to meet my new group members. Most of them could not speak Hindi well. I still feel bad that after being together for 21 days, I could not talk even once with Khun.
from Mizoram Khondobni कोई लैंग्वेज का नाम है from Mizoram. She spoke only Mizo but in our hearts we grew close to each other. कहते जिस ग्रुप का इसको लीडर बनाया गया था, वहाँ से कहाँ से लड़कियाँ थी? असम से, मणिपुर से, मिज़ोरम से, मेघालय से और नागालैंड से। तो ये एक ऐसी टीचर थी केंद्र विद्यालय से, सिर्फ ये एक ही टीचर इस ग्रुप में थी। क्या थी कि मैं खुश हुई जो नए मेंबर है उनको देख के मैं खुश हुई, मगर वो कोई भी क्या था, हिंदी नहीं बोलता, वो अपनी लैंग्वेज बोलते थे। तो वो क्या बोलते थे, मीज़ो। कहती चाहे वो कोई भी लैंग्वेज बोले, मगर हम आ, मतलब एक दूसरे से हमें अच्छी बनी, एक दूसरे के लिए फीलिंग्स हुई, हम एक दूसरे के करीब आए। अब यहाँ पे what do you think about the responsibility of a group leader? जैसे यहाँ पे अभी डिस्कस किया हमने क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ग्रुप लीडर की। How would you feel if you are a leader in such a camp? कहते हैं आप सोचो अगर आपको लीडर बनाया जाए तो क्या कि आपको कैसा लगेगा, क्या लगेगा आपको, कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर होगी, क्या फील करोगे। What does a monitor in your class have to do? तो आपके क्लास में अगर मॉनिटर है वो क्या काम करता है। Would you like to be the class monitor और वाई? अगर आप क्लास के मॉनिटर बनना चाहते हो तो क्यों, ऐसा क्या खास होता है क्लास के मॉनिटर में जो आपको क्लास का मॉनिटर बनना है। कल हम पढ़ेंगे crossing the river. Thank you.